हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं class 12th history 500 questions का सेट फर्स्ट वीडियो। फ्रेंड्स, मैं आपको हर एक सेट में हिस्ट्री के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का प्रैक्टिस कराने वाला हूं। इस वीडियो के सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड तथा अच्छे लेवल के हैं, वही क्वेश्चन को लिया गया है जो आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। शुरू करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन था? ऑप्शंस आपके सामने हैं, तो जिस भी क्वेश्चंस का आंसर आपको पहले से पता रहे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करते चलिएगा। ऑप्शन है हमारा मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, लोथल और रंगपुर। प्रश्न कहता है कि हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन था? सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए मोहनजोदड़ो, याद रखिएगा। और फ्रेंड्स, आपको याद भी होगा, आपने पढ़ा भी है कि मोहनजोदड़ो जो है वो सिंधी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है मृतकों का टीला। तो यहाँ से भी आपके ऑब्जेक्टिव प्रश्न बन, बन जाते हैं। तो इसे कहते हैं मृतकों का टीला के नाम से भी इसे हम लोग जानते हैं, याद रखिएगा। और राय बहादुर दयाराम साहनी ने सर्वप्रथम 1921 ईस्वी में हड़प्पा नामक स्थल का उत्खनन किया, यानी कि खोज किया। और ठीक उसके दूसरे ही वर्ष यानी अगले ही वर्ष 1922 ईस्वी में राखलदास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की खोज की थी। तो याद रखेंगे ये सारे टर्म्स इंपॉर्टेंट हैं, यहाँ से भी आपके ऑब्जेक्टिव प्रश्न बन जाते हैं एज वेल एज सब्जेक्टिव प्रश्न भी बन जाते हैं। मोहनजोदड़ो की प्रमुख विशेषता और भी थी, जैसे वहां की समतल और चौड़ी सड़कें, वहां पे विशाला स्नानागार था, विशाल अन्नागार था। तो ये सारे टर्म्स आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सेकंड जो हमारा प्रश्न है कहता है कि सिंधु घाटी निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था। ऑप्शंस को देखिए और आंसर करने का प्रयास कीजिए। बिल्कुल option C the right answer, लोहा। याद रखिएगा सिंधु घाटी निवासियों को लोहे का ज्ञान नहीं था। हमने पढ़ा था लोहे की खोज कब हुई, जब हम लोगों ने यहाँ पर पढ़े थे राजा किसान नगर, इस दरमियान क्या हुआ था, लोहे का खोज हुआ था, लोहे के बारे में पता चला था। तो याद रखेंगे आप लोग, सिंधु सभ्यता को कांस्य युग की सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। और फ्रेंड्स याद रखिएगा कांसा कहा गया, कांसा मतलब होता है ब्रॉन्ज। अब ब्रॉन्ज जो होता है वो मिक्सचर होता है किसका, कॉपर और टीन का। तो इसका मतलब हो गया कि वहां पे कॉपर और टीन के बारे में भी लोगों को पता था। तो ध्यान में रखेंगे, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट जो हमारा प्रश्न है थर्ड नंबर, कालीबंगन स्थित है। बताइएगा थर्ड का सही आंसर कीजिएगा। कालीबंगन से आपके प्रश्न एग्जामिनेशन में प्रश्न पूछे ही जाते हैं। इसकी खोज कब हुई थी, तो उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में कालीबंगन की खोज हुई थी। सो आपके लिए याद रखना है उन्नीस सौ तिरपन, याद रखिएगा 1953 है। यहाँ से अग्निकुंड भी हमें मिला है, बेलनाकार मोहरे मिले हैं, लकड़ी की नाली मिली है, हल से जुते हुए खेत के प्रमाण मिलते हैं, साक्ष्य मिलते हैं। तो प्रश्न है हमारा कि कालीबंगन स्थित है, कहाँ में स्थित है दोस्तों, बताइएगा। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा, क्योंकि जब लास्ट में मुझे कमेंट देखने को मिलता है, बहुत सारे स्टूडेंट वन का बी, टू का सी इस तरह से कमेंट किए हुए रहते हैं, तो थोड़ा मुझे बहुत अच्छा लगता है देखने में कि नहीं, लोगों ने मेरे वीडियोस को हर एक प्रश्न को लास्ट तक पढ़ा है, ऐसा मुझे महसूस होता है। तो चलिए थर्ड का आपका सही आंसर हो जाएगा बिल्कुल सही, राजस्थान में। याद रखिएगा कालीबंगन कहाँ स्थित है, राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में। नेक्स्ट जो हमारा प्रश्न है फोर नंबर, प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की थी? देखिएगा आप फोर नंबर को कीजिएगा, इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की थी, आंसर सहित मिल जाएगा, या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। तो फोर का आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, याद रखेंगे हरिसेन ने प्रयाग प्रशस्ति की रचना की थी। हरिसेन जो कि गुप्त राजवंश के सम्राट समुद्रगुप्त के दरबारी कवि थे, याद रखिएगा। और प्रयाग प्रशस्ति जो है वो सम्राट समुद्रगुप्त के विजय अभियानों का लेख है, यानी इसमें जितने भी सम्राट समुद्रगुप्त का जो भी विजय अभियान रहा उसको यहाँ पर दर्शाया गया है इस बुक में। और इसमें समुद्रगुप्त द्वारा जीते गए राज्यों का वर्णन भी क्या है तो मौजूद है। तो याद रखेंगे, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। नेक्स्ट जो हमारा प्रश्न है फाइव नंबर कि मौर्यकालीन टकसाल का प्रधान कौन था। टकसाल का मतलब समझते हैं आप लोग, पहले तो क्या था, पहले के जमाने में वस्तु विनिमय प्रणाली चलती थी, मैंने आपको बताया था। लेकिन धीरे धीरे क्या आया, सिक्कों का प्रचलन आया था। तो सिक्के का जब प्रचलन आया तो जहां पे सिक्के बनाए जाते थे उसको टकसाल कहा जाता था। तो मौर्यकालीन सम्राट में जो टकसाल हुआ करता था उसके प्रधान कौन होते थे, यानी उसके प्रधान को क्या पद माने क्या उसका नाम कहा जाता था। तो याद रखिएगा, तब मौर्यकालीन टकसाल का प्रधान कौन था, तो लक्षणाध्यक्ष। क्या हो जाएगा right answer, option D the right answer, लक्षणाध्यक्ष, याद रखेंगे। और जो मुद्राओं का परीक्षण करता था उसे कहा जाता था रूपदर्शक। तो याद रखिएगा रूपदर्शक, यहां से भी प्रश्न आपके लिए बनते हैं, इंपॉर्टेंट रहेगा कि जो सिक्कों का यानी कि मुद्राओं का जो ऑब्जर्वेशन करता था उसे रूपदर्शक कहा जाता था। और सिक्के पे आधारित अध्ययन को मुद्रा शास्त्र कहलाती है, याद रखिएगा। और सबसे पहले सोने के सिक्के किसने जारी किए, ये आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट जो हमारा प्रश्न है सिक्स नंबर, राजतरंगिणी के लेखक कौन थे? राजतरंगिणी जो आपका एक बुक ही कहिए, तो इसके लेखक कौन थे? ऑप्शन सामने है, पतंजलि, वानभट्ट, विशाखदत्त और कल्हण। तो सिक्स का सही आंसर ऑप्शन डी साथियों, कल्हण आपका सही आंसर हो जाएगा। राजतरंगिणी के लेखक कौन है? कल्हण। और कल्हण क्या है? एक नाम है, याद रखेंगे आप लोग। कल्हण क्या है? तो एक सुसंस्कृत शिक्षित काश्मीरी ब्राह्मण कवि थे, याद रखना है, प्रश्न इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है, अभी सुबह के पांच बज रहे हैं और इस टाइम मैं आपके लिए, के लिए वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं और ये रिकॉर्डेड वीडियो है, आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कीजिएगा। सेवन नंबर प्रश्न है हमारा कि महाभारत युद्ध कितने दिनों तक चला? तो ऑप्शंस को देखिए, पंद्रह दिन, सोलह दिन, सत्रह दिन और अठारह दिन। तो सेवन का सही आंसर आपका हो जाएगा, वेरी गुड साथियों, option D the right answer. Mahabharat का युद्ध अठारह दिनों तक चला था। मैं जितने भी 500 का आपको सेट कराने वाला हूं, तो ये जितने भी 500 क्वेश्चंस रहेंगे आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। और देखिए, आपका मेन मकसद बोर्ड एग्जाम को क्वालिफाई करना नहीं है, बोर्ड एग्जाम तो आपका 100% क्वालिफाई हो जाएगा। और हिस्ट्री की बात मैं कर रहा हूं या और अन्य सब्जेक्टों की बात करूं तो उसमें आप अच्छे खासे नंबर लाएंगे भी लाएंगे।
देखिए हम लोग क्या करते हैं, एक मकसद से पढ़िए, किसी चीज को एक मकसद बनाकर, लक्ष्य बनाकर पढ़िए, तभी आपको सफलता मिलेगी। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है एट नंबर कि महाभारत की रचना किस भाषा में हुई है? तो याद रखिएगा एट का आपका सही आंसर हो जाएगा साथियों, महाभारत की रचना संस्कृत भाषा में हुई है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। महाभारत जो कि कौरवों और पांडवों के बीच का एक युद्ध था, तो याद रखिएगा। नाइन नंबर है कि महाभारत किसने लिखा। देखिए ये सारे सारे प्रश्न महाभारत से बन रहे हैं तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। महाभारत किसने लिखा है? तो बिल्कुल जी महर्षि वेद व्यास ने, यानी बहुत सारे वेद व्यास ने मिलकर एक महाभारत की रचना की थी। इसे लिखने में, इसे लगभग इसकी रचना करने में एक हजार साल लगे हैं, याद रखेंगे। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है टेन नंबर कि त्रिपिटक साहित्य है जैन धर्म का, बौद्ध धर्म का, शैव धर्म का या वैष्णव धर्म का? तो त्रिपिटक साहित्य किसका है दोस्तों? ऑप्शन बी याद रखिएगा बौद्ध धर्म का। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है इलेवन नंबर को देखिए, पीडीएफ टेलीग्राम से डाउनलोड कर लीजिएगा। महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई है? चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इलेवन का सही आंसर आपका ऑप्शन भी हो जाएगा बोध गया। महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति बोध गया में हुई है। नेक्स्ट जो हमारा प्रश्न है ट्वेल्व नंबर, श्वेतांबर और दिगंबर का संबंध किस धर्म से है? तो ट्वेल्व का सही आंसर ऑप्शन डी, जैन धर्म में आपके दो संप्रदाय थे, श्वेतांबर और दिगंबर, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है, अगला जो प्रश्न है, बुद्ध का सारनाथ में दिया गया प्रथम प्रवचन क्या कहलाता है? तो बुद्ध का सारनाथ में दिया गया प्रथम प्रवचन आपका धर्म चक्र प्रवर्तन कहलाता है, यानी ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा, धर्म चक्र प्रवर्तन। बुद्ध ने जो सारनाथ में अपना प्रथम प्रवचन दिया था उसे धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से विख्यात किया गया, प्रसिद्ध किया गया। प्रश्न अगला है हमारा चौदह नंबर कहता है कि इब्न बतूता ने अपनी यात्रा का विवरण किस भाषा में लिखा था? जो इब्न बतूता था आपका, उसने यहाँ पर भारत आया तो उन्होंने अपनी यात्रा का एक विवरण प्रस्तुत किया। तो प्रश्न कहता है कि अपनी यात्रा का विवरण किस भाषा में लिखा था? तो चौदह का सही आंसर करेंगे सभी लोग option D, no confusion, option D अरबी में। इब्न बतूता द्वारा अरबी भाषा में लिखा गया उसका यात्रा वृत्तांत जिसे रिहला कहा जाता है। मैं पढ़ाऊंगा, पूरे चैप्टर को एक्सप्लेन करूंगा, हर एक चैप्टर एक्सप्लेन किया जाएगा, लेकिन इधर से आपका एक 500 का सेट भी चलते रहेगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी चलते रहेगा और उधर आपका पढ़ाई भी होते रहेगा। पंद्रह नंबर है, गुप्त काल में कौन चीनी यात्री भारत आया था? तो पंद्रह का सही आंसर आपका दोस्तों ऑप्शन भी हो जाएगा फाहान। फाह्यान जो था वो गुप्त काल में चीनी यात्री जो था वो भारत आया था। नेक्स्ट जो हमारा प्रश्न सोलह नंबर कि दिल्ली से दौलताबाद किस शासक ने अपनी राजधानी परिवर्तित की? किस शासक ने किया था दिल्ली से दौलताबाद अपनी राजधानी को परिवर्तित? वाह गजब। तो कमेंट सेक्शन कमेंट कीजिएगा दोस्तों।
ऑप्शन बी आपका हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली से दौलताबाद जो अपनी राजधानी थी उसे परिवर्तित कर दिया था। हालांकि फिर इस राजधानी को वहीं पे शिफ्ट किया गया था, याद रखेंगे आप लोग। सत्रह नंबर देखिए, गुरु नानक का संबंध किस धर्म से है? तो गुरु नानक जी का संबंध आपका सिख धर्म से है। हर एक सेट में, किसी सेट में आपका 25 क्वेश्चन देखने को मिलेगा तो किसी सेट में 30 क्वेश्चन देखने को मिलेगा, और इस तरह से आपके 500 क्वेश्चन आपको कराए जाएंगे। केवल हिस्ट्री के 500 क्वेश्चन, पॉलिटी के 500 क्वेश्चन, ज्योग्राफी के, सारे के सारे चीजों का मैं 500 का सेट लेकर आऊंगा। उसमें आपका सारा का सारा ऑब्जेक्टिव क्लियर हो जाएगा। सब्जेक्टिव के लिए चलेंगे, नहीं, टेंशन नहीं लेना है। 18 नंबर जो प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में महिला संत थी। ऑप्शन है मीरा, अंडाल, कराईकल, इनमें से सभी। तो 18 का आपका सही आंसर ऑप्शन डी, जितने भी हैं वो सब महिला संत ही हैं, मीरा भी, अंडाल भी, कराईकल भी, श्री कृष्ण की भक्त मीरा, तो याद रखेंगे आप लोग। 19 नंबर देखिए, आइन ए अकबरी किसने लिखा? आइन ए अकबरी किसने लिखा है? तो 19 का आपका सही आंसर ऑप्शन बी, अबुल फजल ने आइन ए अकबरी की रचना की है। आइन ए अकबरी के बारे में और भी प्रश्न हैं जो कि इंपॉर्टेंट बनते हैं। यहाँ पर 20 नंबर को देखिए, कहता है कि गोपुरम का संबंध है गाय से, नगर से, व्यापार से या मंदिर से। तो गोपुरम का संबंध आपका किससे है? तो वाह गजब, यानी कि डी is the right answer, मंदिर से। मंदिर से आपका गोपुरम का संबंध है साथियों। नेक्स्ट हम लोग अपने अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हमारा आज का अगला प्रश्न है, कहता है हम्पी किस साम्राज्य से संबंधित है? बताइएगा, अगर आपको आंसर पता रहे तो जरूर से जरूर कमेंट कीजिएगा। इस तरह से लिख कर कीजिएगा कि 1 का ए, 2 का बी, 3 का सी, बहुत अच्छा लगता है ऐसा देखने में। हम्पी किस साम्राज्य से संबंधित है? तो 21 का सही आंसर आपका हो जाएगा very good, option D the right answer, Vijayanagar. यानी कि मुझे पता है आप लोग सही बोलेंगे, इसलिए मैंने पहले ही आपको शाबाशी दे दिया। 22 नंबर को देखिए, आईने ए अकबरी कितने भागों में विभक्त है दोस्तों? तो 22 का यहाँ पर किसी तरह का कोई कंफ्यूजन नहीं, 5 भागों में आईने ए अकबरी आपका विभक्त है, तो याद रखिएगा। और यहाँ पर आईने अकबरी से एक और प्रश्न बनता है, यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगा। 23 नंबर प्रश्न को देखिए, अकबरनामा की रचना किसने की थी? अकबरनामा जो आपका था इसकी रचना किसने की थी? तो 23 का सही आंसर अबुल फजल ने ही अकबरनामा की रचना की थी। प्रश्न है 24 कि भारत में तंबाकू का पौधा लाया गया, तो याद रखिएगा ऑप्शन सी पुर्तगालियों द्वारा पुर्तगाल से लाया गया था तंबाकू का पौधा। और 25 नंबर है last question of this video कि आईने ए अकबरी के अनुसार भूमि को कितने भागों में बांटा था। तो इस प्रश्न को आप कीजिएगा, अभी कीजिए, आपको 3 सेकंड का समय दिया जाता है, आपका समय शुरू होता है अब। तो उम्मीद करता हूं आपने कमेंट सेक्शन में अब तक कमेंट कर दिया होगा। तो आईने अकबरी के अनुसार भूमि को कितने भागों में बांटा गया दोस्तों? तो option C is the right answer, 4 भागों में। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट टर्म्स रहेगा आपके एग्जामिनेशन के लिए। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैंने आपको 25 हिस्ट्री के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कराया। ये सारे के सारे प्रश्न आपके लिए VVI रहेंगे, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। अगर आपको ट्रस्ट ना हो तो अगर आपके अगल बगल में कोई ऐसे स्टूडेंट है जिन्होंने हमसे प्रीवियस ईयर पढ़ाई किया था पिछले साल, उनसे पूछिएगा कि जो प्रश्न मैं कराता हूँ 500 सेट में, वो प्रश्न आपके मैच करते हैं या नहीं। सारे के सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं, सो आप लोग इसे हो सके तो कॉपी पे नोट भी कर लीजिएगा। हालांकि मैं इसका पीडीएफ दे दूंगा और अपना वेबसाइट भी बनकर आ ही गया है, उसे बस कल या परसों में लॉन्च कर दूंगा। वेबसाइट का नाम है W W W dot soft study Akash Kumar dot com. वहां पे आपको क्यूज की भी व्यवस्था मिलेगी, वहां पे आपके क्यूज भी कराए जाएंगे। प्लस में आपको जितने भी स्टडी मटेरियल्स हैं वहां पे दिया जाएगा। कुछ आपको इंपॉर्टेंट प्रश्न भी दिया जाएगा। जैसे होता क्या है, पीडीएफ में कभी-कभी आप लोगों को अपलोड नहीं कर पाता हूं, लेकिन वहां पर मेरे वर्कर वर्क करेंगे, मतलब जो भी मेरे टीम के सदस्य हैं वो वर्क करेंगे, वो सारे के सारे नोट्स आपको प्रोवाइड करेंगे। पर डे आपको न्यू न्यू क्यूज देखने को मिलेगा, आप पर डे प्रैक्टिस कर पाइएगा नए नए प्रश्नों को, और वहां पर लास्ट में आपको रिजल्ट भी बताया जाएगा कि आपने कितना सही किया, कितना गलत किया। तो आपके लिए बहुत अच्छा मैं एक लॉन्च कर रहा हूं वेबसाइट, जिसपे आपको क्यूज की सुविधा, सारे प्रश्नों को आपको वहां पर पीडीएफ मिल जाएंगे। तो हालांकि मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, ऐसे भी आप जान जाइएगा क्योंकि आप मेरी वीडियोस को तो फॉलो करते ही हैं। तो चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Take care all of you.